Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि नंबर थ्योरी पर बेस्ट हैं और जो मेथड मैंने बताया है पहले वीडियो में, इसके पहले वाले पार्ट में, कि कैसे हम सॉल्व करते हैं Linear Equations को। उसमें पहला जो प्रोसेस का जो प्रोसेस का जो पहला जो स्टेप है वो ये है कि पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और ये पता करिए कि किसको मानेंगे एक्स, मतलब उसमें क्या मानेंगे एक्स, राइट। ये आपको आना चाहिए पहले पहले, तभी आप सेकेंड स्टेप्स में सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो हम यहाँ पे सारे स्टेप्स को लिखेंगे नहीं, केवल हम इसमें मानेंगे डायरेक्टली। तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, the difference between the squares of two consecutive numbers is 31। अच्छा, तो बोल रहा है कि दो नंबर्स का, दो कंसेक्यूटिव नंबर्स का स्क्वायर्स का जो डिफरेंस है वो 31 है। मतलब दो नंबर्स को चूज करेंगे जो कि कंसेक्यूटिव होने चाहिए और उसका स्क्वायर का डिफरेंस निकालेंगे तो वो आना चाहिए 31। कह रहा है कि फाइंड द नंबर्स, तो उन नंबर्स को निकालिए। तो ध्यान दीजिए, यहां पर आपको दो कंसेक्यूटिव नंबर्स को मानना है। तो जो आप कंसेक्यूटिव नंबर्स को मानेंगे, मैं यहां पे डायरेक्टली लिख रहा हूं, ठीक है, कंसेक्यूटिव नंबर्स जो दो आप मानेंगे पहले, वही पहले पहला स्टेप है हमारा। तो दो कंसेक्यूटिव नंबर्स जो हमारे होंगे टू, वो होंगे, एक तो आप कोई भी एक ले लीजिए एक्स, ठीक है, और इसके कंसेक्यूटिव कहने का मतलब यह है कि उसमें केवल एक अधिक रहेगा या एक कम रहेगा, तो एक्स और दूसरा मान लीजिए एक्स प्लस वन, तो ये दोनों हो गए कंसेक्यूटिव। लेकिन आप ये भी मान सकते थे एक्स माइनस वन और एक्स, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी एक आप मान सकते हैं, बस ये आपको पता होना चाहिए कौन बड़ा है, राइट। तो इसमें, इसमें जो है ये छोटा है, इसे ये बड़ा है, और एक्स, एक्स प्लस वन में एक्स प्लस वन बड़ा है, तो मैं ऊपर वाला ही मान लेता हूं, दोनों से हो जाएगा सॉल्व, राइट। तो एक्स, एक्स प्लस वन यहां पर ये हो गए कंसेक्यूटिव, मैंने एक के बाद दूसरे आते हैं। अब बोल रहा है कि इन दोनों के स्क्वायर्स का डिफरेंस, तो इनका पहले स्क्वायर कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अब कह रहा है कि इन दोनों का डिफरेंस निकालना है, तो डिफरेंस का मतलब क्या होता है, हमेशा आप बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं। तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर यही बड़ा है, देखिए क्योंकि एक्स प्लस वन बड़ा है एक्स से, तो इसका स्क्वायर भी बड़ा होगा एक्स स्क्वायर से, एक्स के स्क्वायर से, राइट। तो डिफरेंस निकालना है, इसलिए हमारा इक्वेशन जो बन जाएगा वो ये बन जाएगा, यहां पर बन जाएगा देखिए एक्स प्लस वन का whole square minus x square is equal to, देखिए इन दोनों का ये क्या बोल रहा है, difference between the squares of two consecutive numbers, तो हमने ये बना दिया इज माने है, मतलब इक्वल है किसके, 31 के। तो हमारा बन गया इक्वेशन।
ठीक है, दो नंबर्स के स्क्वायर्स का जो डिफरेंस है यही हमने निकाल दिया, वो बराबर है थर्टी वन के। अब सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे आप, ये फॉर्मूला लगाएंगे A square minus B square का। आपको पता होगा A minus B A plus B, तो यहां पर हम वही लगा देंगे A plus B means X plus one plus X, पहले ब्रैकेट में हो जाएगा, दूसरे ब्रैकेट में होगा X plus one means A और माइनस बी, माइनस बी क्या है, एक्स है, तो ये दोनों हमने ब्रेक कर लिया, इक्वल टू थर्टी वन तो रहेगा ही। अब यहाँ पर देखिए एक्स एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर केवल बचेगा वन, तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे में तो वही रहेगा यही वाला, तो यहाँ पर बचेगा एक्स एक्स कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस वन, ठीक है, इंप्लाइज लगाते रहेंगे। Okay, two x plus one और इक्वल टू हो जाएगा थर्टी वन। अब यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि क्या होगा आंसर, क्योंकि थर्टी वन से माइनस करेंगे वन तो मिलेगा थर्टी, और यहीं से आपको मिल जाएगा आंसर एक्स इक्वल टू मिल जाएगा thirty upon two, two one जा टू एंड टू फिफ्टीन जा थर्टी। तो आपका आंसर आएगा एक्स इक्वल टू फिफ्टीन आएगा। लेकिन आपको निकालना क्या है, निकालना है फाइंड द नंबर्स, उन दोनों कंसेक्यूटिव नंबर्स को निकालना है। तो यहाँ पर देखिए एक्स निकल चुका है फिफ्टीन, तो पहला हो गया फिफ्टीन और दूसरा हो गया उसके नेक्स्ट वाला सिक्सटीन, क्योंकि फिफ्टीन प्लस वन सिक्सटीन, तो यही दोनों आंसर हो गए। कैसे वेरीफाई करेंगे, तो आप क्या करो, ऐसे करो कि यहाँ पर सिक्सटीन का स्क्वायर निकाल लो लेफ्ट हैंड साइड में, माइनस ये फिफ्टीन का स्क्वायर निकाल लो और इसको सॉल्व करो। यदि ये थर्टी वन आता है तो आप वेरीफाई कर लिए। तो सिक्सटीन का जो स्क्वायर होता है वो होता है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, ठीक है, माइनस ये टू ट्वेंटी फाइव होता है, तो माइनस करिए, सिक्स में से फाइव जाएगा वन, फाइव में से टू जाएगा थ्री, टू में से टू जाएगा जीरो, मीन्स थर्टी वन ही रहेगा एक्चुअली। तो हमारा थर्टी वन आ रहा है, इसका मतलब हमारा आंसर राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर, ध्यान दीजिएगा। पहला जो स्टेप है वो ये है कि ये आइडेंटिफाई करना कि हम किस चीज़ को मानेंगे x. This is very very important. तो find a number whose double is 45 greater than its half. तो यहाँ पर एक ही सेंटेंस सब बोल दिया है, तो बोल रहा है कि फाइंड अ नंबर, तो वो नंबर को निकालना है हुज, तो इसी नंबर को इन्वॉल्व कर दिया ना सॉल्यूशन में, तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसी नंबर को मान लेना होगा एक्स। तो हम यहाँ पर नंबर को मान लेंगे एक्स, तो पहला स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप यह है कि अब इस एक्स को इन्वॉल्व करके जो भी पूछा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें इक्वेशन बनाना। क्या बोल रहा है देखिए, हुज माने इस नंबर का, हुज मतलब जिसका डबल, तो हम एक्स का डबल कर देंगे टू एक्स, मतलब कि इसका डबल is मतलब है, X का डबल है, क्या है? 45 ग्रेटर, माने कि 45 ज़्यादा है देन इट्स हाफ, मतलब इसी नंबर का हाफ करेंगे, माने कि x by two, x by two मतलब कि हाफ हो गया। कह रहा है कि 45 ज़्यादा है, ये जो नंबर है टू टाइम्स मतलब डबल ऑफ दिस नंबर, ये 45 ज़्यादा है किससे? एक्स बाई टू से। तो बराबर कब होगा? तो टू एक्स क्या है, बड़ा है ना एक्स बाई टू से, तो कितना बड़ा है? 45 बड़ा है। तो इसको इक्वेशन बदलने में यहाँ पर इक्वल टू जब लगाएंगे आप तो यहाँ पर क्या करेंगे, प्लस फोर्टी फाइव ऐड कर देंगे, दैट्स इट, ये दोनों बराबर हो गए। अब तो ऐसे सोचना है आपको। अब यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं तो ये मिल जाएगा two x minus x by two equal to forty five. यहाँ पर ये मल्टीप्लाई करिए इधर, टू टू जब four x minus x upon two is equal to forty five, ठीक है, सॉल्व कर लीजिए इसको। तो ये फोर एक्स माइनस ये हो जाएगा three x upon two equal to forty five. तो यहाँ से अब एक्स इक्वल टू निकाल सकते हैं। निकालने के लिए टू से मल्टीप्लाई करेंगे पहले फोर्टी फाइव में और फिर डिवाइड कर देंगे थ्री से। टू से मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री से डिवाइड करते हैं, राइट। थ्री वन थ्री और यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री होता है फोर्टी फाइव, और फिफ्टीन टू जा क्या हो जाएगा thirty, sorry for burping, okay fifteen to thirty हो जाएगा, थर्टी आपका हो जाएगा आंसर, क्या एक्स, और वही निकालना है फाइनल नंबर, तो थर्टी इज द आंसर. ये ये प्रूव करना है कि थर्टी सही है, करेक्ट है कि नहीं, तो इसमें पुट कर दीजिए पहले लेफ्ट हैंड साइड में, तो टू थर्टी या कितना होता है, टू इंटू थर्टी कितना होगा, सिक्सटी हो जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड आ गया आपका सिक्सटी। अब हम देखते हैं कि राइट हैंड साइड क्या आ रहा है, तो एक्स बाई टू करेंगे, मैंने थर्टी का टू कर दीजिए, टू से डिवाइड कर दीजिए तो मिलेगा आपको okay thirty upon two plus forty five, यहाँ पर डिवाइड करेंगे मिलेगा फिफ्टीन, फिफ्टीन को यदि फोर्टी फाइव में ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा, सिक्सटी तो मिलेगा। इसका मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर है, इसका मतलब कि हमारा आंसर करेक्ट है। तो यही मेथड है सॉल्व करने का। चलिए third question, okay next question ध्यान दीजिएगा। पहला स्टेप है हमें पढ़ करके ये पता करना कि किसको मानेंगे एक्स। तो पढ़ लेते हैं पहले ध्यान से। Find a number such that when five is subtracted from five times the number the result is four more than twice the number. तो कह रहा है फाइंड अ नंबर, माने नंबर को ही फाइंड करना है, तो आप इसको नंबर को ही मान लेंगे एक्स, तो let the number be x ऐसा मानेंगे। तो मैं लिखूंगा नहीं, आप खुद लिखिएगा। नंबर को हम मान लेंगे एक्स। क्यों एक्स मानेंगे नंबर को? क्योंकि इसमें नंबर को ही इन्वॉल्व करके सॉल्व किया हुआ है, मतलब कि इक्वेशन बनाने का तरीका इसमें दिया हुआ है वैसे ही। अब देखिए पहला स्टेप तो हो गया, दूसरा स्टेप ये है कि हम इस एक्स को इन्वॉल्व करके कैसे बनाएंगे इक्वेशन, दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को इक्वेट कैसे करेंगे। तो इसमें तो डायरेक्टली दे दिया है, देखिए क्या बोल रहा है यहाँ से, सच दैट के बाद when five is subtracted from five times the number, मतलब जब हम फाइव को सब्ट्रैक्ट करते हैं फाइव टाइम्स द नंबर, मतलब उस नंबर के पांच गुने से, फाइव टाइम्स मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो में, सबसे पहले पहले वीडियो में कि टाइम्स का मतलब होता है गुना, मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो नंबर को माना हमने एक्स, तो यहाँ पर एक्स लिख दीजिए, और फाइव टाइम्स करना है मतलब कि पूरा कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, फाइव एक्स, है कि नहीं। तो फाइव एक्स हो गया पूरा कंप्लीट ये। अब क्या कर रहा है कि when five is subtracted from this, माने फाइव एक्स में से हमें फाइव को सब्ट्रैक्ट करना है, तो यहाँ पर लिख लीजिए पहले फाइव एक्स में से फाइव को हम सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। जब सब्ट्रैक्ट दिया हो तो समझिए कि किसमें से किसको घटाना है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ता है सब्ट्रैक्शन के केस में। अब कह रहा है कि ये जो आया है, ये जो एक्सप्रेशन आ गया, वो कह रहा है द रिजल्ट इज, रिजल्ट क्या आया, ये आया, ये सब सॉल्व करने के बाद, क्या करने के बाद five is subtracted from five times the number, ये करने के बाद आपको ये मिला, और ये जो रिजल्ट है, द रिजल्ट इज, बोल रहा है कि क्या है, ये जो रिजल्ट है वही इक्वल है, ठीक है, four more than twice the number, मतलब कि ट्वाइस द नंबर पहले निकालिए, क्या होगा, two x, twice the number से चार ज्यादा जो आ रहा है उसके ये बराबर है, मीन्स टू एक्स से टू एक्स में क्या करेंगे, फोर मोर कर देंगे, मीन्स प्लस फोर कर देंगे। समझ में आ रहा है? तो जो क्वेश्चन कर रहा है ठीक वैसे ही हम करेंगे तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ पर हम इक्वेशन सॉल्व कर लेते हैं, तो टू एक्स को लेफ्ट में लाएंगे तो five x minus two x is equal to ये फोर रहेगा, फाइव को ले जाएंगे राइट हैंड साइड में, प्लस हो जाएगा फाइव, और यहाँ पर देखिए फाइव एक्स माइनस टू एक्स माइनस करेंगे मिलेगा आपको three x is equal to four plus nine, ठीक है, ये हो जाएगा एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा नाइन अपॉन थ्री और थ्री थ्री जा नाइन, एक्स की वैल्यू आ गई थ्री, तो हमारा जो नंबर है वो थ्री ही आंसर हमारा है। कैसे वेरीफाई करेंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड में पहले एक्स की वैल्यू रख दीजिए और फिर सॉल्व करिए, देखिए क्या आ रहा है। तो हम देख लेते हैं यहीं पर left hand side is equal to three रखिए फाइव की एक्स की पे, तो फाइव थ्री क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा ये। तो लेफ्ट हैंड साइड आ गया टेन। अब निकाल लेते हैं R H S, right hand side, two into x की वैल्यू रखिए थ्री प्लस फोर, देखिए टू थ्री सिक्स प्लस फोर क्या आएगा, टेन। तो ये टेन आ रहा है, ये भी टेन आ रहा है, मीन्स लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर हो गए। इसका मतलब कि हमारा जो आंसर आया है वो करेक्ट है हंड्रेड परसेंट। तो ये तरीका होता है सॉल्व करने का। चलिए नेक्स्ट वीडियो में और भी हम क्वेश्चंस करेंगे, हम काफ़ी क्वेश्चंस करने वाले हैं और आपको समझाने वाले हैं कि कैसे बनाते हैं हम इक्वेशंस। तो आप जो ये वर्ड वाला जो लिखने वाला जो तरीका है वो आप खुद आप लिख सकते हैं, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे या बुक में देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा कैसे लिखना होता है। वैसे मैं यहाँ बता रहा हूँ कैसे करेंगे वो भी, ठीक है, थोड़ा थोड़ा। चलिए धन्यवाद, यदि आपको अच्छा लगा तो ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, आप ही मजा मत दीजिएगा। Okay, thank you so much for watching.